अगर हम लोग देश की राजनीति की बात करें और उसमें आम आदमी पार्टी के बारे में बात करें तो मनीष सिसोदिया की चर्चा होना स्वाभाविक सी बात हो जाती है और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। तो आज हम लोग मनीष सिसोदिया के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। कुछ पिक्चर और आप लोग देख लीजिए इन्हें। ये आप देखिए इनका परिवार है मनीष सिसोदिया का, इनका बेटा आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। और आप देखिए इनका सबसे प्रिय मित्र अरविंद केजरीवाल साहब भी आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं। जो आम आदमी पार्टी की स्थापना की थी ना, इन सब लोगों ने मिलकर की हुई थी। उसमें संस्थापक सदस्यों में आप देखेंगे अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया भी, भी थे। और मनीष सिसोदिया के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इनका जन्म 5 जनवरी 1972 को कहाँ हुआ था? हा, हापुड़ उत्तर प्रदेश में हुआ था। एक बार आप लोग अगर उत्तर प्रदेश देखना चाहें तो देख लीजिए, ये उत्तर प्रदेश है। लखनऊ इसकी राजधानी है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी नेपाल से लगती है। राज्यों में आप देखिए बिहार हो गया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। और एक केंद्र शासित प्रदेश नई दिल्ली से भी इसकी सीमा लगती है। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। और उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से भी काफी महत्वपूर्ण राज्य माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और अगर आप लोग प्रधानमंत्रियों की सूची उठा के देखेंगे ना, तो उत्तर प्रदेश से ही निकल के अधिकतर प्रधानमंत्री आए हुए हैं। इनके पिता का नाम धर्मपाल सिंह, इनकी पत्नी का नाम सीमा सिसोदिया है, इनका एक बेटा है। और पत्रकार के तौर पर इन्होंने करियर की शुरुआत की थी। और मनीष सिसोदिया ने उन्नीस सौ तिरानवे में भारतीय विद्या भवन से जनसंचार में डिप्लोमा पूरा किया। और मनीष सिसोदिया ने अपने ऑल इंडिया रेडियो के लिए जीरो आवर्स नामक एक कार्यक्रम की मेजबानी भी की थी। और सिसोदिया ने 2006 में पब्लिक कोज रिसर्च नामक फाउंडेशन की स्थापना भी की थी। और आम आदमी पार्टी में शुरुआत में आप देखेंगे सभी इसी तरह के लोग जुड़े हुए थे, आम लोग जिनका कभी राजनीति से कोई संबंध ही नहीं था। उन्नीस सौ संतानवे में मनीष सिसोदिया ने जी न्यूज खबर में निर्माता और न्यूज रीडर के तौर पर 2005 तक काम किया। फिर आप देखेंगे 2006 में केजरीवाल और अभिनंदन सेखरी के साथ मिलकर मनीष सिसोदिया ने 2006 में पब्लिक कोज रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना करते हैं। और 2011 में सिसोदिया ने भ्रष्टाचार के खिलाफ अन्ना हजारे के आंदोलन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जो लोकपाल बिल के लिए आंदोलन चला था ना, कानून के लिए, उसी की बात हो रही है।
और ऐसा कहा जाता है कि अन्ना तो एक तरह से आप देखिए कि अन्ना हजारे एक मुहरा थे, लेकिन हकीकत में अगर कोई उससे रणनीति बना रहा था उस आंदोलन की तो सिसोदिया, मनीष सिसोदिया, अरविंद केजरीवाल जैसे लोग बना रहे थे। और बाद में आप देखिए कि अन्ना आंदोलन के बाद इन्होंने पार्टी बनाई 2012 में, आम आदमी पार्टी, और उसका इन्हें फायदा भी मिला। 2012 में मनीष सिसोदिया ने अपने पुराने दोस्त अरविंद केजरीवाल के साथ मिलकर राजनीतिक दल आम आदमी पार्टी का गठन किया। इसके बाद 2013 में मनीष सिसोदिया दिल्ली विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के नकुल भारद्वाज को हराकर विधायक बनते हैं। 2013 में पहली बार ये विधायक बने थे और विधायक बनने के लिए आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोग भी वोटर सूची में जुड़ चुके होंगे और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। देखिए नई दिल्ली की बात करें दिल्ली की, तो नई दिल्ली इसकी राजधानी केंद्र शासित प्रदेश है। यहाँ विधानसभा में आप देखते हैं कि 70 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में 3 सीटें, लोकसभा में 7 सीटें देखने को मिलेंगी। तो दिल्ली में ही आप देखिए विधायक बनते हैं। इसके बाद 2015 में मनीष सिसोदिया ने पटपड़गंज से चुनाव जीतकर पहली बार दिल्ली के उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। फिर 2020 में उन्होंने पटपड़गंज निर्वाचन क्षेत्र से दिल्ली विधानसभा चुनाव लड़ा और आप देखें लगभग 3000 से जीते, 3000 वोटों से, और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री बने हुए हैं। आगे क्या राजनीतिक इनका भविष्य रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और उसके लिए अच्छी बात है कि आजकल आप लोग सोशल मीडिया पर हैं और आप देखते हैं कि आपके पास स्मार्टफोन है, तो सभी नेताओं का भविष्य तो आप लोग देखते रहते हैं आने वाले समय में। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी है और स्वाभाविक सी बात हो जाती है कि जब आप लोग इस तरह के किसी पद पर पहुंच जाते हैं तो विवाद जुड़ जाते हैं। 2016 में सीबीआई ने उनके खिलाफ प्राथमिक जांच दर्ज की थी क्योंकि उन्होंने एक media campaign talk to AK के दौरान नियमों और विनियमों का उल्लंघन किया था, जो मोदी के मन की बात क्रम जैसा, प्रधानमंत्री की जो मन की बात आती है ना, उसी के जैसा एक टॉक शो था। और सीबीआई की बात करें तो central bureau of of investigation की बात कर रहा हूं और इसकी स्थापना 1 अप्रैल उन्नीस में हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। फिर आप देखेंगे 2016 में वह फिर एक विवाद में फंस गए और जिसमें गाजीपुर वेजिटेबल एसोसिएशन के अध्यक्ष सुरेंद्र गोस्वामी ने दिल्ली में कुछ सब्जी विक्रेताओं को धमकी देने के लिए मनीष सिसोदिया के खिलाफ एक लिखित शिकायत भी दर्ज कराई थी। 2015 में हिंदुस्तान टाइम्स की पूर्व संपादक एजे फिलिप ने दावा किया था कि सिसोदिया की परास्नातक की डिग्री पर सवाल उठाए और जिन्हों जिसमें उन्होंने कहा कि जिस समय मनीष सिसोदिया भारतीय विद्या भवन में पढ़ाते थे उस समय उनके कॉलेज में छात्र होने के बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती है।
तो डिग्री पर भी इनके सवाल उठा। और एक आप देखते हैं कि अभी जिस कारण से चर्चा में बने हुए हैं वो है शराब नीति, जो आबकारी नीति आई हुई थी। 19 अगस्त 2022 को दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के घर और परिसरों पर केंद्रीय जांच ब्यूरो का से राज्य सरकार की पिछली आबकारी नीति के संबंध में छापा डला था। और जुलाई 2022 में दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने संशोधित उत्पादन नीति की सीबीआई जांच की सिफारिश की थी, क्योंकि यह पाया कहा जा रहा है, ऐसा आरोप लग रहा है कि दिल्ली आबकारी नीति 2021-22 में कथित उल्लंघन और प्रक्रियात्मक खामियां थी और जिसके जिससे राजकोष का 150 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान हुआ है। और इसी को लेकर आप देख रहे हैं कि इनसे पूछताछ चल रही है। तो ये शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं कि मनीष सिसोदिया की है। और भी किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी है तो उसका नाम आप लोग नीचे बता सकते हैं, उसके बारे में भी आप लोग बात कर लेंगे, ठीक है।